अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो welcome back to my YouTube channel with Zobia. तो ये आपने देख लिया होगा मैंने आज क्या बनाया। आज मैं एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ आपके लिए, वो है ए, सर्दियों की सबसे मशहूर जो है वो डिश Gajar ka Halwa या गाजर का गजरेला। बहुत आसान रेसिपी के साथ, बगैर दूध और बगैर घी के। तो चलते हैं अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने ले ली थी ये एक किलो गाजरें, इसको अच्छे से धो लिया, ऊपर से इसके इसको गाजरों की सफाई की, फिर इसको कद्दूकश के साथ कद्दूकश कर लिया और इसको एक बड़े बर्तन में डाला। और अब मैंने एक लिया अपनी कढ़ाई, तो कढ़ाई में डाली मैंने कुछ ना पानी डाला और ना ही घी डाला, और इसके अंदर मैंने डालनी गाजरें कद्दूकश की हुई। तो बस इसको आपने इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं डालना क्योंकि गाजरों का अपना ही पानी होगा। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, मेरी जो पिछली थी वीडियो वो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद की, बहुत ज़्यादा आप लोगों ने कमेंट किए, सब्सक्राइब किया, तो वो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद की है मेरी वो वाली रेसिपी। तो उसका मैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि बहुत मुझे मज़ा आया कि आप लोगों ने मुझे इतनी ज़्यादा सपोर्ट की, बहुत ज़्यादा सपोर्ट की। तो आज फिर हम बनाएंगे आज Gajar ka Halwa. तो बहुत ही मज़ेदार और आसान सी रेसिपी है और बहुत कम बजट में ये तैयार होगी। तो देखते हैं मेरे रेसिपी को आप फॉलो करें। तो जिन्होंने मेरी वो नहीं देखी पिछली रेसिपी, तो मैं उसका आई बटन में उसका मैं क्लिक दे दूँगी और उसको लाजमी देखिएगा। तो सबसे पहले इस तरह आपने गाजरें ले लेनी है और इसको बगैर घी के और पानी के आपने इसको हल्का सा पकाना है। तकरीबन पाँच मिनट मैंने इसको पकाया और एक कप चीनी का था, वो आपने एकदम से नहीं डालना, वो आपने आहिस्ता आहिस्ता से डालना है, थोड़ी थोड़ी करके। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा डाला है, इसको फिर अच्छे से बनाई करेंगे। और अब इसका ढक्कन खोलते हैं, देखते हैं इसकी कैसी हालत है। ये देखिए हल्का सा वो चीनी डाली और गाजर का पानी और चीनी का पानी ये दोनों मिलकर अब देखिए वो गाजर के उसी के अंदर वो ना वो अच्छे से गल जाएगी। जो वो पहले ज़माना था ना कि वो बहुत सारा दूध होगा, तकरीबन दो किलो गाजरें होंगी, पाँच किलो दूध, फिर इसके अंदर वो बना बना के पका पका के पका पका के, तो फिर वो वाली भी रेसिपी, वो वाली भी अच्छी बनती है गाजरें। लेकिन ये वाला भी आप लोग इस तरीके से बनाएंगे ना तो आप लोगों की ये गाजरें गजरेला बहुत मज़े का बनेगा। तो इसके बाद फिर मैंने थोड़ी सी चीनी और डाल दी। तो ये देखें अब थोड़ी थोड़ी सी चीनी मैंने इसको डालती जा रही हूँ और इसको बना रही हूँ। इसके अंदर बिल्कुल भी आपने पानी नहीं डालना, नहीं तो वो आप लोगों का पानी का टेस्ट आएगा। तो ये देखें अब चीनी खुद अपना पानी छोड़ रही है और गाजरें अपना पानी खुद छोड़ रही हैं। ये बहुत कम बजट में और बहुत जल्दी रेसिपी बनने वाली है। तो जो देखिए अभी अभी मैंने चेक कर रही हूँ, अभी इसके अंदर अभी पानी है, अभी वो पानी खुश्क नहीं हुआ बिल्कुल भी। तो प्लीज़ आप लोग मेरी वीडियोस को लाइक कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। जब आप लोग लाइक कमेंट्स करते हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि आप लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं और कमेंट कर रहे हैं। तो इस तरह ही आप मेरी वीडियो को देखते रहें और मुझे भी बहुत ज़्यादा हौसला मिलता है कि आप लोग मेरी वीडियो को देख रहे हैं। तो इसके बाद मैंने जो चीनी रह गई थी वो सारी की सारी डाल दी है। एक किलो गाजरे में एक कप चीनी का, जो चाय का कप नहीं होता छोटे वाला वो वाला, बड़े बड़े मग हैं वो नहीं डालने, इससे आपकी चीनी बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी क्योंकि गाजरें भी मीठी होंगी। और चीनी का एक कप इनफ इस रेसिपी में। एक एक किलो गाजरों एक किलो गाजरें की ये रेसिपी मैं आपको बता रही हूँ। आप लोग ज़्यादा दो किलो तीन किलो जितने आप लोगों को ज़रूरत है आप उस मुताबिक ज़्यादा बनाएं। तो हमारे लिए जो दो ही थे हम लोग हैं, तो मैंने कहा ख़त्म हो जाएगा तो हम दोबारा से फिर बना लेंगे क्योंकि बनाने में इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगा। ये देखिए अब बिल्कुल बनाई हो गई है। अब मैंने डाल ली है किशमिश। तो मैंने दो चीज़ें आप लोगों ने तो दो चीज़ें आप लोगों ने इसमें लाजमी डालनी है। एक तो ये है कि छोटी इलायची, या तो वो डाल दें या फिर उसका पाउडर डाल दें, उससे इसकी खुशबू बहुत ज़्यादा लाजवाब किस्म की आएगी। तो क्योंकि मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं है इतनी ज़्यादा इलायची, तो फिर इसलिए मैंने नहीं डाले।
और फिर इसके बाद मैंने डाल दी, अच्छे से किशमिश को साफ़ किया और इसको धो लिया पानी के साथ। अब इसको मैंने डाल दिया कढ़ाई के अंदर, गाजरों के अंदर, ताकि वो भी थोड़ा सा अपना टेस्ट दे दे। तो आप इस तरीके से आप लोग अपने जैसे Gajar ka Halwa बनाएंगे या गाजर का गजरेला बनाएंगे तो आप यकीन मानिए कि ये Gajar ka Halwa बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो आप भी इस तरीके से लाजमी बनाइएगा और अपनी फैमिली को साथ इंजॉय करें खाने के सर्दियों के। और मुझे ज़रूर बताइएगा इस तरह के आप लोगों का ये कैसा बना। और इसके बाद हमने जो डाला है वो है खोया। ये मैं आप लोग कहीं से भी ले सकते हैं, बेकरी से भी ले सकते हैं और जो मिल्क शॉप होती है आप उधर से भी ले लें। अगर आप लोगों ने ज़्यादा डालना है तो ज़्यादा डाल लें, अगर कम लेना है तो कम। ये बिल्कुल घी और दूध के बगैर बनी हुई है गजरेला। आप बनाएं तो आप लोगों को यकीन माने बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो मैंने इसको दो मिनट के लिए छोड़ दिया था दम पर, तो मैंने कहा अच्छे से वो मेल्ट हो जाए। तो ये रेडी हो गया। तो अब मैंने इसको डाल रही हूँ प्लेट में और हम इसका टेस्ट करेंगे। और अगर आपका दिल चाहे तो आप लोग ऊपर से पिस्ता, काजू, बादाम डाल सकते हैं, ना दिल करे तो ना सही। तो ये थी मेरी आज की रेसिपी। अपनी फैमिली के साथ इंजॉय करें और मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।
चेहरे।